Hello friends, welcome back to your own channel Chak De with knowledge. Chak De with knowledge में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। एक चैनल जो करता है बैंक की बात और बैंकर्स की बात। और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं UFBU यानी कि United Forum of Bank Unions के सर्कुलर डेटेड सेवन फरवरी 2021 जो UFBU की मीटिंग हुई उसके बारे में। इसमें बैंकिंग रिफॉर्म्स है, जो Privatisation का मुद्दा चल रहा है उसका जो डिस्कशन है वो हम आपको बताएंगे। इसके बाद जो रेजिडुअल इश्यूज चल रहे हैं जो अभी तक सेटल नहीं हुए हैं वो iba से क्या चल रहा है उसके बारे में हम बताएंगे। और थर्ड होगा स्ट्राइक की बात, दो दिन की स्ट्राइक मार्च में। उससे पहले कर लेते हैं आपसे एक रिक्वेस्ट। दोस्तों, ये आपका खुद का अपना चैनल है। ये चैनल हमेशा ही बैंक कर्मचारियों, बैंक के पेंशनर्स, family Pensioners के मुद्दों को उठाता रहता है। तो अपने खुद के चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करना ना भूलिए। वापस आते हैं हम आज के वीडियो पर और चर्चा करते हैं सर्कुलर की। सबसे पहले चर्चा हुई Privatisation के ऊपर। तो दोस्तों, सबसे पहले मुबारकबाद दिया गया जो 16 और 17 दिसंबर को दो दिन की स्ट्राइक सक्सेसफुल हो रही। उस स्ट्राइक के जो फलस्वरूप क्या हुआ कि विंटर सेशन के अंदर जो बैंकिंग लॉज अमेंडमेंट बिल 2021 लाना था, जिससे कि Privatisation आसान हो जाता, वो नहीं लाया गया। इसके अलावा जो करंट सेशन चल रहा है उसमें भी वो मुद्दे में नहीं है। तो ये थोड़ा सा सक्सेसफुल हमारे लिए रहा, लेकिन अभी जो फ्यूचर है वो सेफ नहीं है, क्योंकि बजट सेशन का जो दूसरा लेग है यानी कि दूसरा चरण वो मार्च से लेके अप्रैल तक रहेगा। वित्त मंत्री और बहुत सारे गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ऑलरेडी कह रहे हैं कि Privatisation का जो बैंक का मुद्दा है वो ऑलरेडी उनके एजेंडे में है। हालांकि अभी तक कोई घोषणा नहीं की गई है, लेकिन कंटिन्यूसली स्टेटमेंट आ रहे हैं। इसलिए हमें स्ट्राइक के लिए तैयार रहना चाहिए, एजिटेशन प्रोग्राम्स के लिए तैयार होना चाहिए। अगर गवर्नमेंट कुछ भी लेकर आती है मार्च या अप्रैल में तो हमको उसके लिए मेंटली प्रिपेयर रहना चाहिए। सेकेंड जो मुद्दा है वो है iba के जो भी पेंडिंग रखे हुए हैं हमारे सारे इशूज, उसके बारे में यूनियन ने सेकेंड मुद्दे पर चर्चा की है। बहुत सारे मुद्दे जो हैं वो बाकी हैं। जो bipartite settlement हुआ था उसमें कोई भी क्लैरिफिकेशन नहीं आया है। बहुत सारे बैंकों ने बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो पास नहीं किए हैं एम्प्लॉयज़ को और बार-बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि जो है iba उन चीज़ों को क्लैरिफिकेशन दे। iba कह चुका है कि वो क्लैरिफिकेशन देगा, FAQs जारी करेगा जिसमें सारे ही क्वेश्चंस के आंसर होंगे। इसके बावजूद iba ने अभी तक कुछ भी नहीं किया। यहाँ तक कि जो stagnation Increment का बेनिफिट है वो भी एम्प्लॉयज़ को पास नहीं हो सका है और इसके लिए iba और iba ही जिम्मेदार है, जो कि बिल्कुल क्लैरिफिकेशन नहीं दे रहा है और चीज़ों को टाल रहा है। तो रेजिडुअल इशू जितने भी पेंडिंग हैं उनके लिए iba के साथ कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। तो आगे क्या लिखती है यूनियन वो भी हम आपको बताते हैं। एक्स सर्विसमैन की सैलरी किस तरीके से फिक्स होगी उसका भी कोई क्लैरिफिकेशन अभी तक iba द्वारा नहीं जारी किया गया है। इसके अलावा जो रिवाइज फिटमेंट यानी कि जब वो आदमी प्रमोट होता है कोई भी, जैसे सब स्टाफ से कोई आदमी बनता है क्लरिकल, या क्लरिकल से जब आप प्रमोट होकर ऑफिसर बनते हैं, या ऑफिसर में आप स्केल 1 से 2, 2 से 3 वहाँ पे पहुँचते हैं, उसके लिए iba ने अभी तक कोई भी क्लैरिफिकेशन बैंकों को नहीं दिया है और सभी बैंक कंफ्यूजन है। इसी तरह से जो मुफ्त मेन मुद्दा है यंगस्टर्स का, स्पेशली आज के यंगस्टर्स का जो मेन मुद्दा है वो है 5 Days Banking. उसके ऊपर भी आईबीए ने कोई भी फर्दर डिस्कशन नहीं किया है, जबकि यूनियन बार बार को बोलती आ रही है कि ये उनके मुख्य मुद्दों में से एक है। इसके अलावा जो family Pension है वो अप्रूव की गई है, लेकिन कुछ केसेज में implementation सही से नहीं हुआ है, क्योंकि कई जगह पे अभी भी वो पेंशन पेमेंट नहीं हुआ है, कई जगह एरियर पेमेंट नहीं हुआ, तो कई जगह रिवाइज family Pension को पेमेंट नहीं किया गया। इसके अलावा जो अपडेशन ऑफ पेंशन रिटायरीज, हमारे जो रिटायरीज हैं वो परेशान हैं, उनकी एज इतनी ज़्यादा हो चुकी है, उनको पेंशन इतनी कम मिल रही है, लेकिन इसके बावजूद भी उनकी पेंशन में कुछ भी रिवीजन नहीं किया जा रहा है और आईबीए टालता ही जा रहा है। फिर से उन्होंने कोर्ट से भी डिसीजन ले लिया है, उन्होंने बोला कि आईबीए के पास जो है, जो उनके हैं चेयरमैन वो रिटायर हो रहे हैं, इसलिए वो ये सब नहीं कर पाएंगे। इस तरह से आईबीए कंटिन्यूसली छः महीने से चीज़ों को टाल रहा है। आईबीए बैंकर्स के मुद्दों को लेके, पेंशनर्स के मुद्दों को लेके, फैमिली पेंशनर्स के मुद्दों को लेके जरा भी सीरियस नहीं है। ऐसे में यूनियन ने फैसला किया है कि एजिटेशन प्रोग्राम लॉन्च किए जाएंगे। इसके अलावा जो स्ट्राइक कॉल दी है सेंट्रल ट्रेड यूनियंस ने 28 और 29 मार्च 2022 को, यानी कि मार्च के लास्ट में, तो उसके बारे में भी सभी को, जितने भी यूनियन हैं उन सभी को कहा गया है कि वो अपने रेस्पेक्टिव लेवल पर चर्चा करें और फिर उसके बाद ये डिस्कशन UFBU में किया जाएगा कि नेक्स्ट मीटिंग में ये डिसीजन ले लिया जाएगा कि 28 और 29 मार्च को जो स्ट्राइक होनी है उसमें क्या करना है, पार्टिसिपेट करना है या नहीं करना है, या किस तरीके से कौन पार्टिसिपेट करेगा, क्या रहेगा, जो सब कुछ उसमें नेक्स्ट मीटिंग में आपको बताया जाएगा। और जब भी नेक्स्ट मीटिंग होगी हम आपके लिए वीडियो लेके फिर से आएंगे, ये हमारा प्रॉमिस है।
Please like and share this video and don't forget to subscribe your own channel Chak De with Knowledge. Thank you so much.